Hello friends, welcome to educational insight. दोस्तों, अगर आप इंटर पास करने के बाद, जी हाँ दोस्तों, आफ्टर टेन प्लस टू आपका इंक्लिनेशन, आपका झुकाव शिक्षण जैसे पवित्र पेशे की ओर है तो आपके लिए खुशखबरी है, क्योंकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में ही ऐसे प्रावधान हैं कि अब आप इंटर के बाद ही शिक्षण पेशे को चुन सकते हैं। बिल्कुल आपको परेशान नहीं होना है। आप चाहे बैचलर ऑफ आर्ट करें, चाहे आप बैचलर ऑफ साइंस करें, यानी अगर आप साइंस स्ट्रीम से भी कोर्स करते हैं और शिक्षण विधा को अपनाना चाहते हैं, शिक्षण पेशे में जाना चाहते हैं, तो आपके रास्ते खुले हैं। और अगर आप आर्ट्स फील्ड से, यानी बैचलर ऑफ आर्ट बीए के करने के उपरांत भी शिक्षण पेशे में जाना चाहते हैं, तो इंटर के बाद से ही आफ्टर टेन प्लस टू आपकी दिशा बिल्कुल तय हो जाएगी। और जब शुरू से ही उमंग है, जुनून है, एक पेशे में जाने का विज़न है, जज्बा है, तो राहें आसान हो जाती हैं। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने चार वर्षीय इंटीग्रेटेड बीए के साथ B.ed और बीएससी के साथ B.ed का कोर्स लॉन्च किया है। रूपरेखा बन गई है। वर्ष 2023-24 जो शैक्षिक सत्र है उसमें देश के चुनिंदा जो सत्तावन टीचर एजुकेशन के सेंटर्स हैं वहाँ ये कोर्स दोस्तों लॉन्च होना है। आइए हम पूरी की पूरी बात, पूरी की पूरी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन से आपको रूबरू कराते हैं। चार वर्ष में बीए B.ed की डिग्री मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, ये सूचना है एनसीटीई की, national council of teachers education की। Graduation and BEd now four year course अब आपको करना है। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी एनसीटीई ने पूरे देश में शैक्षणिक सत्र वर्ष 2023-24 से सत्तावन शिक्षक शिक्षा संस्थानों, टीचर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में एकीकृत शिक्षक शिक्षा कार्यक्रम आईटीटीईपी शुरू किया है। यह एनईपी 2020 के तहत एनसीटीई का प्रमुख कार्यक्रम है। दोस्तों, जैसे कि बात हो रही है राष्ट्रीय शिक्षा नीति वर्ष 2020 के तहत जो national council of teacher education है वो उस इसी के तहत काम कार्य कर रही है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में ये एकीकृत शिक्षक शिक्षा कार्यक्रम की बात कही गई थी।
तो ये जो इंटीग्रेटेड कोर्स है यानी I T T E P 26 अक्टूबर 2021 को अधिसूचित किया गया था। यह चार साल की दोहरी प्रमुख समग्र स्नातक डिग्री है। दोहरी प्रमुख समग्र स्नातक डिग्री इसलिए कहेंगे कि बैचलर ऑफ आर्ट्स या बैचलर ऑफ साइंस ये तो आपको एक डिग्री देता ही है, साथ ही साथ जो B.ed की डिग्री होती है वो शिक्षा स्नातक की होती है। कला संकाय में चाहे आप स्नातक हों चाहे विज्ञान संकाय में स्नातक हों के साथ शिक्षा स्नातक जब आप होते हैं तो दोहरी प्रमुख समग्र जो है डिग्री कही जाएगी, जो बीए B.ed, बीएससी B.ed और बीकॉम B.ed। दोस्तों केवल बीए B.ed, बीएससी B.ed ही नहीं है, बीकॉम B.ed की भी साथ बात चल रही है। यानी चाहे आप बीए हों, चाहे आप बीएससी कर रहे हों, चाहे आप बीकॉम, जो भी आपका रुझान है, तीनों धाराओं में अगर आप हैं, किसी एक धारा के साथ आप B.ed कर सकते हैं। ये ऐसे प्रावधान हैं। यह कोर्स नए स्कूल ढांचे के चार चरणों यानी फाउंडेशनल, फाउंडेशनल का दोस्तों ये है प्री प्राइमरी का कंसेप्ट है, आंगनबाड़ी से लेकर के परिषदीय विद्यालय के कक्षा दो, आंगनबाड़ी में एडमिशन आपका हो जाता है कब? किसी भी बच्चे का जब आंगनबाड़ी की बात करेंगे तो एडमिशन यानी ये जो फाइव लिखा है, ये जो पहला फाइव है, इस पे आप गौर फरमाएं। तीन साल का बच्चा आंगनबाड़ी में प्रवेश लेता है तो वो तीन वर्ष उसकी उम्र है, तो अब वो पाँच वर्ष फाउंडेशन के क्लास में रहेगा। पाँच वर्ष का मतलब तीन साल आंगनबाड़ी में रहेगा और कक्षा एक और दो, ये पाँच वर्ष अपने बचपन के, मोहक बचपन के पाँच साल वो देगा। उसके बाद कक्षा तीन चार पाँच बची रहेगी, इसीलिए यहाँ पे प्लस तीन लिखा हुआ है। उसके बाद कक्षा छः सात आठ बची रहेगी, यानी प्लस तीन लिखा है। उसके बाद नौ दस ग्यारह बारह रहेगी। ये जो five plus three plus three plus four का कंसेप्ट है, आपको आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा। और ये जो बी ए B.Ed या बी एस सी B.Ed या बी कॉम B.Ed का जो कोर्स आपको सिखाया जाएगा, जिसमें आप शिक्षण के नए नए गुर सीखेंगे, वो complete five plus three plus three plus four के बच्चों के साथ जस्टिस करेगा, के शिक्षकों को तैयार करेगा। यह कार्यक्रम शुरू में कुछ प्रतिष्ठित विश्वविद्यालयों में पायलट मोड पे चलाया जा रहा है। I T I E T E P उन सभी छात्रों के लिए उपलब्ध होगा जो माध्यमिक के बाद अपनी पसंद से शिक्षण को पेशे के रूप में चुनते हैं, यानी टेन प्लस टू के बाद अगर आप शिक्षण को पेशे के रूप में चुनते हैं तो आपके लिए ये कोर्स बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होने जा रहा है। इस पाठ्यक्रम से छात्रों को लाभ होगा क्योंकि वे वर्तमान B.Ed योजना के लिए पाँच के बजाय पाठ्यक्रम चार वर्षों में पूरा करके एक वर्ष की बचत करेंगे। सीधी सी बात है, बीए आप करते हैं, बीएससी करते हैं, उसके बाद आप B.ed में एडमिशन लेते हैं तो इस समय B.ed दोस्तों दो वर्ष का है। ऐसी स्थिति में बीए बीएससी करके आप तीन धन दो यानी पाँच वर्ष का जो कोर्स है उसको चार वर्ष में ही कंप्लीट कर लेंगे। इसके लिए प्रवेश परीक्षा होगी। गौरतलब है, प्रवेश नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए द्वारा national common entrance test NCET के माध्यम से किया जाएगा। अब इस कोर्स की खासियत क्या रहेगी? इसमें परंपराओं की समझ की नींव ये कोर्स आपको स्थापित करेगा। ये जो इंटीग्रेटेड कोर्स है वो ना केवल अत्याधुनिक शिक्षा प्रदान करेगा बल्कि प्रारंभिक बचपन की देखभाल यानी early child care and education यानी ई सी सी ई और जो मूलभूत साक्षरता है, फाउंडेशनल जो लिटरेसी है और न्यूमरेसी है और संख्यात्मकता यानी एफ एल एन, समावेशी शिक्षा और भारत और उसके मूल्यों, कला, परंपराओं की समझ की नींव भी स्थापित करेगा। पाठ्यक्रम पूरे शिक्षक शिक्षा क्षेत्र के पुनरुद्धार में महत्वपूर्ण योगदान देगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, जैसे ही ये एनटीए विज्ञापन करता है, आप इंटर पास अगर हो चुके हैं और परीक्षा दे रहे हैं तो आप बिल्कुल इसको अपने करियर के तौर पे चूज़ कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.